Hi welcome to my channel. इस video में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव। चलिए पहले पहले हम फर्स्ट पार्ट सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट पार्ट मैंने लिख दिया है, तो ध्यान समझिएगा, यहाँ पर प्रूव करना है कि this much is equal to A B C. तो कैसे हम करेंगे इसको प्रूव, तो पहले हम ले लेंगे तो एल एच एस लेकर के हम क्या करेंगे, आर एच एस लाएंगे, फिर हमारा प्रूफ हो जाएगा। और यहाँ पर हम यूज करेंगे लॉज ऑफ Exponents, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा, समझिएगा ध्यान से, यहाँ पर क्या करेंगे, जो अब यहाँ पर निगेटिव में दिया हुआ है पावर, उन सबको हम पॉजिटिव करेंगे। तो हम पढ़े हुए हैं कि ए टू दी पावर यदि एम रहेगा माइनस एम रहेगा तो करेंगे हम one upon a to the power m, ऐसे में पॉजिटिव हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ भी ठीक वही काम करेंगे, तो a plus b plus c whole upon, अब देखिए यहाँ पर a to the power minus one है तो ये हो जाएगा वन अपान ए, और b to the power minus one है तो वन अपान बी हो जाएगा। मतलब कि हम यदि दोनों को मिलाकर लिखेंगे तो वन अपान ए बी हो जाएगा। क्लियर? मतलब one upon a into one upon b is equal to one upon a b plus similarly यहाँ भी कर देंगे तो one upon b c plus यहाँ पे हो जाएगा one upon c a, correct. तो हमने अब इतना कर दिया। अब ए बी बी सी और सी ए का हम लेंगे एल सी एम। तो एल सी एम क्या होता है, ए बी बी सी और सॉरी बी सी और सी ए का हमें निकालना है एल सी एम। कैसे पता चलेगा एल सी एम क्या होगा, तो क्या करते हैं हम लोग, डिवाइड करते हैं इसमें किसी नंबर से। तो जैसे ए से डिवाइड करते हैं पहले, तो इसमें डिवाइड करेंगे तो ए कट जाएगा, बी बचेगा। इसमें डिवाइड करेंगे तो डिवाइड हो ही नहीं पाएगा क्योंकि इसमें ए तो है नहीं। इसमें डिवाइड करेंगे ए से तो ये ए कट जाएगा और सी बचेगा, तो ये बी सी को ऐसे रखते हैं, सी रखते हैं। अब यहाँ बी से डिवाइड करेंगे तो बी से डिवाइड करेंगे तो ये वन हो जाएगा, और इसे बी से डिवाइड करेंगे तो सी मिलेगा केवल, और ये बी से डिवाइड हो नहीं पाएगा क्योंकि इसमें बी है नहीं, सी को वैसे रख देंगे। फिर सी से डिवाइड करेंगे, सी से डिवाइड करेंगे वन में तो खैर ये तो वन ही है, सी से डिवाइड करेंगे सी में तो वन आएगा, फिर सी में करेंगे तो वन आएगा। मतलब जैसे हम लोग एलसीएम निकालते हैं वैसे ही यहाँ पर निकाल सकते हैं हम लोग, ठीक है। तो हमारा आया क्या, ए बी सी, मतलब A into B into C, मतलब ए बी सी आ जाएगा। मतलब कि हमारा यहाँ पर एलसीएम हो गया ए बी सी। तो हम ऊपर की जो वैल्यूज़ हैं उसको हम वैसे ही लिख लेंगे, A plus B plus C upon, और यहाँ पर हो जाएगा LCM A B C, A B C. अब देखिए जो ए बी दिया हुआ है, ए बी से हम डिवाइड कर देंगे तो ये ए बी कैंसिल आउट हो जाएगा और सी बचेगा, है कि नहीं। सी से मल्टीप्लाई करेंगे वन में तो सी ही आएगा, प्लस बी सी से डिवाइड करेंगे जब इसमें तो बी सी कट जाएगा और ए बचेगा, और ए से मल्टीप्लाई करेंगे यदि वन में तो ए आएगा।
plus C A से डिवाइड करेंगे यदि तो सी और ए कट जाएंगे और बी बचेगा, और बी से मल्टीप्लाई करेंगे वन में तो बी आएगा, राइट। ऐसा कर सकते हैं हम। अब यहाँ पर जो है एक बात समझिएगा कि ये जो देखिए A plus B plus C, A plus B plus C जो है होल में ये ऊपर था, न्यूमरेटर था ये, और ये पूरा डिनोमिनेटर था, ठीक है। तो अभी तक आप ये बिल्कुल समझिएगा कि डिनोमिनेटर क्या है, कहाँ से कहाँ तक डिनोमिनेटर है। तो यहाँ से यहाँ तक डिनोमिनेटर है, ये पूरा क्या है, डिनोमिनेटर है, और ये क्या है, न्यूमरेटर है। तो न्यूमरेटर जो है एक ही क्वांटिटी दी हुई है तो अपान वन कर सकते हैं इसके, ठीक है। मतलब कि इस पूरे क्वांटिटी को हम ऐसा लिख सकते हैं, इस पूरे क्वांटिटी को हम चाहते हैं ऐसा लिखना ताकि सिंपल लगे, A plus B plus C whole upon one, इसका अपान, क्योंकि ये वाला जो अपान है यही मतलब कि ये वाला अपान है, और इसके अपान वन किए हैं मतलब न्यूमरेटर में। तो अब इसको जो है ये पूरा जो है इसको थोड़ा अरेंज कर देंगे और A plus B plus C के फॉर्म में लिख देंगे अपान, ठीक है। अब ऐसा हो गया, मतलब कि फोर कंडीशंस आ गए, मतलब कि देखिए ऐसा रहता है, जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पर बता रहा हूँ आपको M upon N upon P upon Q, यदि ऐसा रहेगा, चार ऐसे रहते हैं, तो करना क्या होता है कि नीचे वाले डिनोमिनेटर, नीचे वाले को एकदम सबसे ऊपर वाले से मल्टीप्लाई कर लेते हैं और उसको न्यूमरेटर में रख देते हैं होल अपान। अब यहाँ पर देखिए क्या करते हैं कि जो बीच वाले मिडिल वाले हैं उनको मल्टीप्लाई करके नीचे रखते हैं, मतलब कि एन पी, मतलब इतना वैल्यू होती है, ठीक है। वैसे यहाँ पर हम कर लेंगे तो ये क्वान्टिटी अगर मल्टीप्लाई होगी सबसे ऊपर, मतलब आ जाएगा हमारा A B C in bracket A plus B plus C whole upon. अब ये जो नीचे वाला बीच वाला क्वांटिटी है वो इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा और हमें मिल जाएगा A plus B plus C into one. तो वन का मतलब कुछ नहीं होगा, ऐसे ही रह जाएगा। अब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में देखिए कौन सा फैक्टर सिमिलर है, तो A plus B plus C बिल्कुल ही ये सिमिलर दिख रहे हैं, तो ये कैंसिल आउट हो सकते हैं और हमारा जो बचेगा वो मिलेगा क्या, ए बी सी। और ए बी सी ही तो हमें लाना था, आर एच एस में जो है यही है हमारे पास, आप यहाँ देख सकते हैं आर एच एस में हमारा क्या है, यहाँ पर ए बी सी लाना है, ठीक है। तो हमारा इतना आ चुका है, तो यहाँ लिख सकते हैं R H S is equal to R H S और नीचे लिख सकते हैं हेंस। ओके, तो मैंने यहाँ पर क्वेश्चन लिख दिया है सेकंड पार्ट, और अब सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर ले लेंगे taking, taking L H S. Okay, तो यहाँ पर है एल एच एस आपका ये।
अब करना क्या है कि पहले जो अंदर की क्वांटिटी है उसमें जो पावर माइनस वन में है उसको हम प्लस वन में कर लेंगे और थोड़ा सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद जो बाहर वाला है ना उसको हम यूज़ करेंगे, ये जो माइनस वन जो दिया हुआ है बाहर का उसका इस्तेमाल करेंगे और सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, पहले पहले हम अंदर वाली क्वांटिटी को करेंगे पॉजिटिव, मतलब कि वन अपान ए हो जाएगा ये, ठीक है। देखिए ए टू दी पावर है माइनस वन, तो माइनस वन है तो ये प्लस वन करने के लिए one upon a to the power one करेंगे, और ए का पावर वन रखें या न रखें कोई फर्क नहीं पड़ता, मतलब कि इतना बराबर इतना होगा ही होगा, इसीलिए इतना बराबर हमने इतना लिख दिया, अपान प्लस यहाँ पर हो जाएगा one upon b to the power one, ठीक है, इसका होल टू दी पावर है माइनस वन। तो अभी ये माइनस वन का इस्तेमाल मत करिए, थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं क्योंकि ये दोनों अलग अलग है, ठीक है। सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे क्या मिलेगा, ए और बी का जो एलसीएम होगा क्या होगा, ए बी होगा, ठीक है। और ये ए बी कैसे आया, आप ये कामा दे करके आप ऐसे निकाल सकते हैं, ठीक है, जैसे आप यूजुअली निकालते हैं वैसे ही। तो यहाँ पर ए से पहले डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा वन, और बी में जा नहीं पाएगा तो बी ही रहेगा। यहाँ बी में बी से करेंगे तो वन तो हो ही गया है, बी से डिवाइड करेंगे यहाँ पे तो वन आ जाएगा, मतलब कि ए इंटू बी, मतलब ए बी आएगा इन दोनों का एलसीएम, है कि नहीं। ए से डिवाइड करेंगे तो बी आएगा, बी से वन में मल्टीप्लाई करेंगे बी आएगा यहाँ पर, प्लस बी से डिवाइड करेंगे तो ए आएगा, ए बचेगा, और ए से मल्टीप्लाई करेंगे वन में तो ए मिलेगा यहाँ पर, whole to the power minus one. अब इसका जो माइनस वन पावर है इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और इसको हम रेसिप्रोकल कर सकते हैं, ठीक है। मतलब कि देखिए यहाँ पर आप जो है बस रेसिप्रोकल कर देंगे तो ये पॉजिटिव हो जाएगा। जैसे कि मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ, यदि मान लीजिए कि सी अपान डी है और इसका पावर है माइनस वन, इसका मतलब आप क्या करोगे यहाँ पे, यहाँ पे आपको करना पड़ेगा पॉजिटिव करने के लिए one upon C upon D to the power one हो जाएगा, है कि नहीं। वन अपान करके करते हैं तो ये क्या होता है, पॉजिटिव हो जाता है। आप पढ़े हुए हैं ये formula, a to the power minus m रहेगा तो one upon a to the power m हो जाता है, पॉजिटिव हो जाता है। तो वैसे यहाँ पर कर लिए, लेकिन अब इसको सॉल्व जब करेंगे तो जो डी है वो ऊपर वन में मल्टीप्लाई हो जाएगा और डी अपान सी हो जाएगा। मतलब फाइनली हुआ क्या है, सी अपान डी है तो क्या हो गया, डी अपान सी हो गया है। तो यही जो डी अपान सी हो गया है that is what you will do here, मतलब कि a b upon b plus a कर सकते हैं। यहाँ पर माइनस वन हट जाएगा बिल्कुल, यहाँ पर देखिए माइनस वन नहीं है, तो यहाँ पर आप शॉर्टकट में मतलब a b upon a b plus a लिख सकते हैं, मतलब कि अंदर वाले का रेसिप्रोकल। अब यहाँ से बी प्लस ए है तो इसको हम ए प्लस बी लिख सकते हैं, क्योंकि कोई फर्क नहीं पड़ेगा यदि किसी नंबर को हम इंटरचेंज करके, मतलब कम्यूटेटिव लॉ फॉलो होता है रियल नंबर्स में, and that's why we can do a b upon a plus b, और यही तो हमें लाना था इतना, है कि नहीं। तो हमने ये ला लिया है आर एच एस, सो लिख देंगे यहाँ पर hence proved. Okay, thank you so much for watching. यदि आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर करिएगा, और यदि कोई डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। Okay, thank you again, bye.